हेलो वेलकम दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप, मैं रवि कुमार एक और फिर से नए वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, यदि आप lic agent का एग्ज़ाम देते हैं और दोस्तों उस एग्ज़ाम में अगर आप फेल हो जाते हैं तो दोस्तों फेल हो जाने के बाद आपको अब कैसे तैयारी करना चाहिए जिससे कि इस बार आप आसानी से पास हो जाएं। दोस्तों मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा, उन पॉइंट्स को आप पहले समझिए और समझने के बाद उनको फॉलो करिए, तो ऐसा करने पर आपके काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगा कि जब आप इस एग्ज़ाम को देने जाते हैं तो दोस्तों एग्ज़ाम देने जाने से पहले आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आप इस एग्ज़ाम के सिलेबस को समझिए। दोस्तों मैंने काफ़ी लोग दे, देखे हैं जो एलआईसी का एग्ज़ाम देने जाते हैं एजेंट बनने के लिए, लेकिन दोस्तों उनको यही पता नहीं होता है कि इसका सिलेबस क्या है। दोस्तों काफ़ी लोग तो पास हो जाते हैं, लेकिन काफ़ी लोग दोस्तों रह भी जाते हैं। तो दोस्तों उसका मेन कारण होता है कि सिलेबस का पता ना होना कि एग्ज़ाम में क्या पूछे जाने वाला है। तो दोस्तों इसके लिए सिलेबस आपको पता होना चाहिए। दोस्तों जो सिलेबस का वीडियो है वो हमने आपके लिए डाल रखा है lic agent exam playlist 2020 में। दोस्तों आप क्या करेंगे, हमारे चैनल पे प्लेलिस्ट बनी हुई है lic agent exam. दोस्तों उस प्लेलिस्ट में जाकर आप सिलेबस का वीडियो देख सकते हैं। अब दोस्तों ये तो बात होगी सिलेबस की। दोस्तों सिलेबस के बाद इंपॉर्टेंट बात आती है कि जब आप इस एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो दोस्तों काफ़ी लोग क्या करते हैं, उनको नॉलेज नहीं होती है। अब दोस्तों नॉलेज ना होने के कारण वो क्या करते हैं, एग्ज़ाम देने ऐसे ही पहुंच जाते हैं। लोगों के द्वारा सुनते हैं कि lic agent का एग्ज़ाम आसानी से पास हो जाओगे, बहुत आसान एग्ज़ाम होता है। तो दोस्तों इसी चक्कर में काफ़ी लोग फेल हो जाते हैं और जो उन्होंने फॉर्म फीस भरी होती है वो उनकी क्या है, बेकार हो जाती है। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, आपको जब इस एग्ज़ाम को देने जाना है तो दोस्तों कम से कम आप पढ़कर जाएं। दोस्तों बिना तैयारी के आप कोई भी एग्ज़ाम देने जाएंगे तो दोस्तों रिजल्ट तो ऑब्वियस सी बात है कि फेल होना ही है। तो दोस्तों यदि आप फेल हो गए हैं तो इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप ये समझिए फेल होने का कारण क्या है। दोस्तों फेल होने का कारण आप खुद ही समझ पाएंगे कि आप कहीं ना कहीं इस एग्ज़ाम को काफ़ी हल्के में लेके चले गए होंगे और आपने इसकी बिल्कुल भी तैयारी नहीं की होगी। तो दोस्तों इस बार जब आप एग्ज़ाम देने जाएं तो आप पढ़कर जाएं। दोस्तों इसके लिए क्या कर सकते हैं, आप बुक ले सकते हैं और दोस्तों आप ऑनलाइन काफ़ी वीडियोस भी देख सकते हैं जो यूट्यूब पर होते हैं। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमने lic agent exam से संबंधित जो क्वेश्चंस होते हैं उनके काफ़ी वीडियोस आपके लिए बना रखे हैं। दोस्तों ये सारे वीडियोस आपको lic agent exam playlist में मिलेंगे, उसमें जाकर आप देख सकते हैं कि lic agent exam में कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं। दोस्तों part one, part two, part three, part four, part five तक वीडियोस बने हुए हैं। दोस्तों उसमें काफ़ी क्वेश्चंस हैं, उनको आप समझेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी।
दोस्तों ये तो बात हो गई आपका कि जब आप पढ़ के नहीं जाते हो। दोस्तों अब इसके बाद कुछ और भी पॉइंट्स हैं जिनको आपको ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों जब आप इस एग्जाम को देने जाते हैं तो दोस्तों आपको पता होगा, यदि दोस्तों आपको पता नहीं है तो आप ये समझ लीजिए, इस एग्जाम में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। दोस्तों ये आपके लिए प्लस पॉइंट हो जाता है। दोस्तों काफ़ी लोग क्या करते हैं, इस एग्जाम को जब देते हैं तो काफ़ी लोग क्वेश्चन छोड़ के चले जाते हैं। दोस्तों क्वेश्चन छोड़ने के कारण उनका क्या सिलेक्शन रुक जाता है। तो दोस्तों मैं आपको कुछ अप्रोच बताऊंगा इस वीडियो में, उस अप्रोच को अब आप बहुत ध्यान से सुनें जिससे कि आपका एग्जाम आसानी से क्रैक हो जाए। दोस्तों मैं आपको क्या करता हूं समझाता हूं, उसको आप समझिएगा। दोस्तों जैसे जब आप एग्जाम देते हैं तो दोस्तों एग्जाम देते समय आपके पास ऑप्शंस आते हैं। तो दोस्तों आप क्या करें, जिन क्वेश्चन का आंसर आपको हंड्रेड परसेंट आता हो उसको आप क्या है टिक कर लें। अब दोस्तों टिक कर लेंगे तो ऑब्वियस सी बात है कि आपको पता चल गया कि हाँ ये मुझे हंड्रेड परसेंट आता तो इसका मतलब क्या है, ये सही हो गए। तो दोस्तों ऐसे आप क्या है काफ़ी क्वेश्चंस कर लेंगे। अब दोस्तों इसके बाद आता है जो बचे हुए क्वेश्चन हैं उनको कैसे सही करना है। अब दोस्तों बचे हुए क्वेश्चन को अगर आप सही कर लेते हो तो फिर यहाँ पर आपकी जो एग्जाम है वो आपका पास हो जाएगा। अब दोस्तों इसी के लिए समझिए बचे हुए क्वेश्चन का क्या करना है। दोस्तों जो क्वेश्चन आते थे वो आपने टिक कर लिए। अब बचे हुए क्वेश्चन को क्या करना है, आप एक काम करेंगे दोस्तों, आप ये काम करेंगे, पहले देखेंगे ए ऑप्शन, ए ऑप्शन वाले आपने कितने क्वेश्चन टिक किए हैं, फिर देखेंगे बी ऑप्शन वाले आपने कितने क्वेश्चन टिक किए हैं, दोस्तों सी वाले कितने क्वेश्चन आपने टिक किए हैं और डी वाले कितने क्वेश्चन आपने टिक किए हैं। तो दोस्तों इन चारों में से कोई एक ऐसा नंबर होगा जिसके ऑप्शन क्या सबसे ज्यादा कम टिक होंगे। तो दोस्तों इन चारों में जिसके ऑप्शन सबसे ज्यादा कम टिक हैं उस ऑप्शन को पकड़कर आप बचे हुए क्वेश्चन में लगा दीजिए, तो आपके ज़्यादा चांसेस बनेंगे एग्जाम के पास होने के। दोस्तों ये जो तरीका है काफ़ी लोगों पर अप्लाई हो जाता है और काफ़ी लोग पास हो जाते हैं, लेकिन दोस्तों कभी-कभी ये तरीका फेल भी हो जाता है। दोस्तों ये बहुत ही रेयर केस में होता है फेल, अदरवाइज दोस्तों मोस्टली लोग इस ट्रिक को अपनाकर पास हो जाते हैं। क्योंकि दोस्तों इसका एक लॉजिक है। लॉजिक ये होता है कि जब आपके चार ऑप्शन है मान लीजिए, तो इन चार ऑप्शन में से मान लीजिए मान लीजिए इस ऑप्शन के क्या है सबसे कम आपने टिक लगाए हुए हैं, तो दोस्तों चांसेस बनते हैं कि यही ऑप्शन क्या है बाकी अदर क्वेश्चन में सही फॉर्म में होंगे। तो दोस्तों इस लॉजिक से आप इस एग्जाम को पास कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक बात मैं आपसे कहना चाहूँगा, ट्रिक आप लगाएंगे लेकिन दोस्तों ट्रिक के भरोसे नहीं जाएंगे।
दोस्तों देखिए, एक सीधी सी बात है, यदि आप पढ़ के जाएंगे तो आप एग्जाम को आसानी से क्रैक कर लेंगे। दोस्तों यदि पढ़ने के बाद भी ये प्रॉब्लम आती है तब दोस्तों आपको ये ट्रिक लगानी है। लेकिन दोस्तों ये सोच के मत जाइए कि मैं ऐसे ही कर लूँगा, डायरेक्ट ट्रिक मार दूंगा, तो दोस्तों इससे आपको कुछ भी लाभ ज़्यादा नहीं होगा फिर। तो इसलिए पढ़कर जाइए जिससे कि आप ज़्यादातर क्वेश्चन सही कर लें, उसके बाद जो कुछ कमियां हैं वो इस ट्रिक के माध्यम से आपका एग्जाम आसानी से पास हो जाए। और दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि जब आप सिस्टम पर टिक करते हैं तो दोस्तों आपको एक रफ शीट भी दी जाती है और दोस्तों उसमें वो लोग बोल देते हैं कि आप इसके ऑप्शन को लिख लीजिएगा, ए लिख लीजिए। मान लीजिए आपने क्वेश्चन नंबर वन किया, उसके आगे अगर आपका ऑप्शन ए है तो उसको आप ए लिख लें। दोस्तों वो इसलिए ऐसा कहते हैं जिससे कि इन केस अगर सिस्टम किसी कारणवश, किसी टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण बंद हो गया तो दोस्तों जो आपने ऑप्शन लिख रखे हैं, जैसे मान लीजिए आपने ए का, मान लीजिए आपने क्वेश्चन नंबर वन का ए लिखा है, टेन नंबर का सी लिखा, तो दोस्तों वो ऑप्शन आप क्या है, जब आपका सिस्टम दोबारा स्टार्ट किया जाए तो उसमें आप क्या करें, डायरेक्टली डायरेक्ट डायरेक्टली जल्दी जल्दी क्या उसको फिल कर दें। दोस्तों काफ़ी लोग क्या करते हैं, इंतज़ार करते हैं कि हम पहले सारे क्वेश्चन पढ़ लें और पढ़ने के बाद उसको बड़ा आराम से करते हैं, कहते हैं अरे बहुत टाइम है, आप ऐसे भी नहीं रहा है। तो दोस्तों काफ़ी लोग बड़े आराम से करते हैं। तो दोस्तों आराम से नहीं करना है आपको, आपको सारे क्वेश्चन जल्दी जल्दी पढ़ते हुए जो आ रहा है उसको टिक मारिए, जो नहीं आ रहा उसको छोड़िए, जो आ रहा है उसको टिक मारिए और जल्दी जल्दी करना है। दोस्तों जब आप ये जल्दी जल्दी करेंगे उसके बाद उसके बाद ही आपके पास समय बचेगा कि आपके जो चार ऑप्शन थे इनको आप काउंट कर सकें, ए वाले कितने, बी वाले कितने, सी वाले कितने, डी वाले कितने, और जो सबसे कम थे उसको पकड़ के बाकी बचे हुए ऑप्शन में लगा दिया। दोस्तों ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। दोस्तों यहाँ से फिर आपके चांसेस बनेंगे कि आपका एग्जाम आसानी से क्रैक हो जाए। लेकिन दोस्तों काफ़ी लोग इसमें भी एक गलती कर जाते हैं ऑप्शन लगाते समय। जैसे मान लीजिए आपका ए ऑप्शन सबसे कम था, आपने ए को लगाना शुरू किया। अब दोस्तों क्या करते हैं, जिसका आंसर दे चुके होते हैं लोग उसके ए पे भी क्लिक कर देते हैं। जब दोस्तों उसके ए पर भी क्लिक कर देते हैं तो उस ऑप्शन, उस क्वेश्चन में जो दूसरा ऑप्शन लगा होता है वो ऑटोमेटिक हट जाएगा। तो आप ये ध्यान रखेंगे, केवल उसी पे टिक करेंगे जिसमें आपने नहीं लगाया है। जल्दबाजी में ऐसा ना हो जो आंसर आपका आता था उसको भी आप गलत कराओ। तो दोस्तों इसलिए कुछ चीज़ों को समझते हुए आप करेंगे तो डेफिनेटली आपका एग्जाम क्रैक हो जाएगा। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, हमारी एग्जाम की एक प्लेलिस्ट है L I C agent exam playlist, उस प्लेलिस्ट में जाकर आप सारे वीडियोस देखिए और वीडियोस देखने के बाद आप L I C agent exam देने जाइए। और दोस्तों और भी इंटरनेट पे काफ़ी वीडियोस अवेलेबल हैं, उनके वीडियोस आप देख सकते हैं। दोस्तों सारी नॉलेज लेने के बाद जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो डेफिनेटली आपका एग्जाम क्रैक हो जाएगा। तो दोस्तों यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो दोस्तों जुड़ने के लिए नीचे सब्सक्राइब का बटन है, उस पर आप प्रेस कर दें। प्रेस करते नोटिफिकेशन बेल आएगा, उस पर आप प्रेस कर दें। दोस्तों अगर आप ऐसा करते हो जब भी हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे सबसे पहले वीडियो आपको मिल जाएगा। And thanks for watching our video. मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।